Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. BPSC TRE 3 में फिर से आवेदन शुरू हो चुका है। आज से 4 जून से लेकर 10 जून के बीच में आप आवेदन कर सकते हैं। तो कौन-कौन दोबारा से फॉर्म भरेगा, क्यों दोबारा से फॉर्म ओपन किया गया है, एग्ज़ाम आपका कब तक होने वाला है, सारी जानकारी आपको दी जाएगी। बने रहिएगा हमारे साथ। देख सकते हैं 3 जून 2024 आज के डेट में इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पर आया है और बताया गया है कि 4 से 10 जून के बीच में आपको आवेदन का मौका मिला है, चूँकि पटना हाईकोर्ट ने इस संबंध में ऑर्डर दिया हुआ है। नोटिस को डाउनलोड करते हैं और देखते हैं क्या इसमें बताया गया है। तो माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा सी डब्ल्यू जे सी बाईस सत्तर ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस के संदर्भ में पटना हाईकोर्ट ने ये ऑर्डर दिया कि जो गेस्ट टीचर हैं, जो अतिथि शिक्षक हैं, उनको प्रतिवर्ष की सेवा के आधार पर 5 अंक और अधिकतम 25 अंक का अधिभार दिया जाएगा। जिस प्रकार से कॉन्ट्रैक्ट टीचर को मिलता है, तो ये अधिभार सरकार को देना होगा इन गेस्ट टीचर को भी। और ये जो गेस्ट टीचर हैं ये उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर नियुक्त हैं, तो इस वजह से दोबारा से आवेदन लिया जा रहा है और सिर्फ वैसे अभ्यर्थी जो अतिथि शिक्षक हैं उन्हीं को ही दोबारा से आवेदन करना है। अब यहाँ पर दो तरह की कंडीशन है। जिन्होंने पहले आवेदन ही नहीं किया था अतिथि शिक्षक, ठीक है, वो भी 4 से 10 जून के बीच में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ अतिथि शिक्षक, ठीक है। और वैसे अतिथि शिक्षक जिन्होंने पूर्व में आवेदन तो किया था लेकिन उन्होंने अपने एक्सपीरियंस की कोई जानकारी नहीं दी थी, क्योंकि इसका कोई उनको वेटेज नहीं मिल रहा था, तो ऐसे अतिथि शिक्षक अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन होंगे। डैशबोर्ड पर आपको enter experience detail for guest teacher only का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। एक्सपीरियंस डिटेल फिलअप करने की प्रक्रिया आपको पूरा करना है। इसके बाद आपको प्रति वर्ष की सेवा के आधार पर 5 अंक का अधिभार और मैक्सिमम 5 साल की सेवा पर 25 अंक का अधिभार दिया जाएगा। 5 साल से ऊपर भी आपका सेवा है तो भी 25 अंक ही मिलेगा। और जो लोग ये काम नहीं करेंगे तो उनको इसका अधिभार नहीं दिया जाएगा, क्योंकि आयोग को पता ही नहीं चलेगा कि आप गेस्ट टीचर हैं कि नहीं हैं, हैं तो आपने कितने साल की सेवा की है। तो ये पूरी जानकारी है। साथ ही साथ जो सामान्य अभ्यर्थी हैं, यानी जो गेस्ट टीचर नहीं है, जिन्होंने पहले आवेदन नहीं किया था, तो ऐसे अभ्यर्थी भी जरूर सवाल पूछेंगे क्या हम फॉर्म भर सकते हैं 4 से 10 जून के बीच में, तो आप फॉर्म नहीं भर सकते। ये फॉर्म रीओपन हुआ है, ये विंडो सिर्फ खुला है गेस्ट टीचर के लिए, ठीक है। तो ये भी बात आपकी क्लियर हो गई। अब बात करते हैं परीक्षा कब तक हो सकती है। 10 जून तक तो आवेदन ही लिया जाएगा, ठीक है। 10 जून के बाद फिर जाकर काम शुरू होगा परीक्षा कराने पर, क्योंकि 10 जून के बाद आयोग को पता चलेगा एग्जैक्ट कितने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया, उसके बाद फाइनल होंगे एग्ज़ाम सेंटर, पेपर वगैरह सारी चीज़ें फाइनल की जानी है। अभी तक एग्ज़ाम सेंटर नहीं बना है, पहले 10, 11, 12 जून में परीक्षा होनी थी, लेकिन कोर्ट से स्टे लग गया। तो 10 जून के बाद कम से कम 15 से 20 दिन और लगेगा कम से कम परीक्षा कराने में। ये बात आप समझिएगा, जो 20-21 जून की खबर वायरल हो रही है उसमें परीक्षा आपका नहीं हो पाएगा, क्योंकि इतने कम समय में एग्ज़ाम कराना पॉसिबल नहीं है। ये री एग्ज़ाम है, री एग्ज़ाम में विशेष ध्यान देता है आयोग, क्योंकि पिछली बार TRE 3 का पेपर जिस प्रकार बड़े लेवल पर लीक हुआ था, इस बार बीपीएससी पूरी कोशिश करेगा कहीं से कोई गड़बड़ी ना हो पाए। इसी बीच एक और नोटिस वायरल हो रही है जिसमें आपने देखा होगा कि 27 से 30 जून के बीच में परीक्षा कराया जा सकता है। तो 27 से 30 जून पर काम हो रहा है। यदि सब कुछ तैयारी हो गई तो 27 से 30 के बीच में आपकी परीक्षा हो सकती है, और यदि काम में कहीं भी डिले हो गया एग्ज़ाम सेंटर में पेपर सेट करने में, तो एग्ज़ाम का थोड़ा सा और आगे बढ़ सकता है। 27 से 30 जून वाली भी 100% डेट नहीं है, तैयारी लेकिन ज़रूर हो रही है। यदि जून एंड में एग्ज़ाम नहीं हो पाया तो जुलाई 10 जुलाई तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, ये आप बिल्कुल मानकर चलिएगा और इस हिसाब से आप अपनी तैयारी करिए। इसके अलावा कोई आपके डाउट हो, सवाल हो तो लिखिए कमेंट सेक्शन में, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.